नमस्कार दोस्तों 2022 डाक विभाग की नई भर्ती आपके लिए लेके आ गए हैं दोस्तों। इसमें योग्यता केवल दसवीं पास रखा गया है दोस्तों, सीधी भर्ती निकल के आ गई है। 15 मार्च 2022 तक आप इसका आवेदन यहाँ पे कर पाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, पूरा वैकेंसी की डिटेल ओपन होके आ गया है। तो अगर आप भी एक बेरोजगार हैं, 2022 में आपको कोई भी नौकरी चाहिए तो आपके लिए अच्छा मौका निकल के आ गया है दोस्तों। सब कुछ आपको बताएंगे कि आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा वैकेंसी की डिटेल ओपन होकर आ गया दोस्तों। यहाँ पे देखिए बताया गया कि आपको एक महीने में उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार रुपये तक वेतन यहाँ पे मिलने वाला है। तो अच्छी खासी भर्ती लेके आ गई, योग्यता बहुत ही कम रखा गया, केवल दसवीं पास रखा गया है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए दोस्तों, ताकि इसी तरीके का लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों वैकेंसी की डिटेल देखने के लिए आपको इस वेबसाइट पे चले आना है, गो वैकेंसी डॉट इन। दोस्तों चलिए आपको गूगल पे लाइव सर्च करके दिखाते हैं कि कैसे आपको वैकेंसी की डिटेल देखना है। तो आपको देखिए यहाँ पे टाइप कर देना है गो वैकेंसी डॉट इन। चलिए हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं G O V A C A N C Y dot I N. दोस्तों आप यहाँ पे स्पेलिंग पढ़ लीजिए, इसी तरीके से आपको यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। दोस्तों सर्च करते मान कुछ इस तरीके से सर्च रिजल्ट ओपन होकर आ जाएगा। सबसे पहली वेबसाइट आपको देखने को मिल रही है गो वैकेंसी डॉट इन, आपको इस पर ओके कर देना है। ओके करते मानिए दोस्तों पूरा वेबसाइट आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पढ़ सकते हैं गो वैकेंसी डॉट इन। अब आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको बहुत सारा भर्ती देखने को मिल जाएगा। तो जिस वैकेंसी के बारे में आपको डिटेल चाहिए आप उस पर ओके करके पूरा वैकेंसी की डिटेल यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारा वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको डाक विभाग की भर्ती देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पढ़ सकते हैं, आपको इस पर ओके कर देना है। चलिए हम ओके कर लेते हैं। तो दोस्तों ओके करते मानिए आप यहाँ पे देख सकते हैं डाक विभाग का वैकेंसी की डिटेल ओपन होकर आ गया है। दोस्तों आपको बता दें कि इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप उस पर ओके करेंगे तो आपके सामने ये देखिए वैकेंसी की डिटेल ओपन होकर आ जाएगा। आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं डाक विभाग भर्ती 2022 योग्यता दसवीं पास सीधी भर्ती नो एग्जाम। दोस्तों यहाँ पे आपको परीक्षा नहीं देना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ देखिए इंटरव्यू के माध्यम से, ट्रेनिंग के माध्यम से आपको नौकरी यहाँ पे मिल जाएगा। ऑफिशियल देखिए इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके दिखाएंगे दोस्तों, हंड्रेड परसेंट सही वीडियो, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसके साथ आपको यहाँ पे नीचे आ जाना दोस्तों। यहाँ देखिए सबसे पहले बेसिक डिटेल बताया गया कि अगर आप कक्षा दसवीं पास हो तो आप इसका आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं। पोस्ट का नेम बताया गया कि उनतीस स्टाफ कार ड्राइवर की भर्ती निकल के आ गई, ऑफलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा दोस्तों। इसके साथ आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो इसका फॉर्म भरना शुरू कर दिया गया है। पंद्रह मार्च तक आप इसका आवेदन यहाँ पे कर पाएंगे। आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको और भी डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पढ़ सकते हैं योग्यता केवल दसवीं पास यहाँ पे रखा गया है। इसके साथ दोस्तों आपके पास डीएल होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ देखिए कुछ और भी क्वालिफिकेशन में मांगा तो आप इसका पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पूरा डिटेल वहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि ऑनलाइन आवेदन या फिर ऑफलाइन आवेदन करने से पहले आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड किया करिए किसी भी वैकेंसी का, उसके बाद ही आप उसका आवेदन किया करिए, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो देखिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको डाउनलोड करके दिखाने वाले हैं। यहाँ देखिए सैलरी बताएगा उन्नीस हज़ार रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार रुपये तक वेतन मिलेगा। यहाँ पर आपका एज लिमिट बताया गया है, इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन आपको होने वाला है। इसके साथ आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए फॉर्म कैसे अप्लाई करना है वो भी यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ देखिए दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए लिंक दिया गया। जैसे ही आप क्लिक here okay करेंगे तो आपके सामने इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन होकर आ जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक यहाँ पे दिया गया है। तो आवेदन करने से पहले पूरा डिटेल यहाँ से पढ़ लीजिएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के बाद ही आप इसका आवेदन करिएगा। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको किसी और गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी के बारे में डिटेल चाहिए तो नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।